नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस Video के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर एक प्लेयर का recent form, head to head record, venue record, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको आज टीम में पिक कर सकते हो, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको आज टीम में ड्रॉप कर सकते हो, pitch report, ये सारे के सारे चीज़ मैं आपको प्रॉपर एनालाइज करके डिस्कस करने वाला हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए Video बिना स्किप किए पूरा रखिएगा और चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प हो सकता है, final playing 11, final pitch report, ये सब कुछ मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं स्कॉटलैंड और वेस्ट इंडीज़ के बीच में ICC ODI world cup qualifier की मैच प्रेडिक्शन जो खेला जाने वाला है 1 जुलाई यानी कि कल 12:30 पर, कहाँ पर? हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे पर। आप देख लेते हैं pitch report. यहाँ पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली थोड़ा बैटिंग पैराडाइज विकेट रहता है, पेसर के लिए ज़्यादा एडवांटेज होने वाला है एज़ कम्पेयर टू स्पिनर। लेकिन जो मतलब मिडिल ऑफ the face जो स्पिनर ठीक ठाक स्पिन कर लेता है, थोड़ा टर्न कर लेता है, उस टाइप का स्पिनर के ऊपर आप फोकस कर सकते हो, लेकिन उतना भी स्पिनर इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला है। फिलहाल आप यहाँ पर एक बैलेंस विकेट मान के चल सकते हो, जहाँ पर स्लाइटली एडवांटेज बैट्समैन के पास रहने वाला है। यहाँ पर अभी तक 148 ODI match खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने 70 टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने 77 टाइम्स मैच उन किया है। फर्स्ट इनिंग्स के एवरेज स्कोर की बात करें तो 234 हाईएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया के नाम है और लोएस्ट स्कोर जिम्बाब्वे के नाम है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, पिच के बारे में आपको और करीब से समझ में आ जाएगा। और इस सीरीज़ में क्या हुआ था, इस सीरीज़ में ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया दोनों इनिंग्स में। अगर वेस्ट इंडीज़ की टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आपको 300 प्लस ईजिली रन देखने को मिल जाएगा। अगर वेस्ट इंडीज़ का जो प्लेयर है वो अगर खुद से कुछ गलती ना करे तो, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ का जो प्लेयर है ना उसके ऊपर कोई भरोसा नहीं है, वो चाइना प्रोडक्ट की तरह कभी कभार चलता है और कभी कभार एकदम से मतलब स्टॉप हो जाता है। बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल टीम है। फिलहाल आप देख लेते हैं स्कॉटलैंड की possible playing 11 with recent form, with head to head record, with venue record, सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मैथ्यू क्रॉस के साथ आपको क्रिस्टोफर मैकब्रीड को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। मैथ्यू क्रॉस का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ किया, लेकिन उतना भी फॉर्म सही नहीं है। आप इसको ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो, स्मॉल लीग में लेने की उतना ज़रूरत नहीं है, इससे बहुत ही अच्छा प्लेयर आपके पास अवेलेबल है। उसके बाद आपको क्रिस्टोफर मैकब्रीड को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं है। नंबर 3 पर आपको ब्रैंडन मैकमुलन को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, एक मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग है और यहाँ पर एक सेंचुरी भी है और बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। अभी तक मतलब इस सीरीज़ में 4 मैच में 7 विकेट चटका किया है और 38 की एवरेज है इस सीरीज़ में। और इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ किया, सब पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, पिछले मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ किया। नंबर 4 पर आपको रिची ब्रिंगटन को देखने को मिल जाएगा। इसका आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। नंबर 5 पर आपको टॉम मैकिंटोश को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। नंबर 6 पर आपको मिचेल लिक्स को देखने को मिल जाएगा। इसका आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया है। एक दो मैच को छोड़ के ये भी ऑलमोस्ट हर मैच में ही कुछ ना कुछ किया। आप देख सकते हो पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, 5 रन किया था और बॉलिंग से विकेट लेस गया था, लेकिन हर मैच में ही कुछ ना कुछ किया। उसके बाद आपको क्रिस ग्रैब्स को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर है, हर मैच में ही कुछ ना कुछ किया। यहाँ पर 56 4 विकेट, यहाँ पर 5 विकेट, यहाँ पर 22 रन 1 विकेट, यहाँ पर 20 रन, यहाँ पर 5 रन 1 विकेट, यहाँ पर 3 विकेट। मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है क्रिस ग्रैब्स। उसके बाद आपको मार्क वाट को देखने को मिल जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज होने वाला है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ का जो बैट्समैन है वो स्पिनर के आगे थोड़ा स्ट्रगल करता है और मार्क वाट का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है और मतलब मार्क वाट के आगे वेस्ट इंडीज़ का जो बैट्समैन है वो दिक्कत का सामना कर सकता है। आप देख सकते हो इसका रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है, मस्ट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको जैक जर्विस को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो उतना कुछ खास नहीं है, इसकी जगह शायद शरीफ खेल सकता है। उसके बाद आपको एलेस्डेयर एवेंस को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, एक दो मैच को छोड़कर कुछ खास नहीं कर पाया। उसके बाद आपको क्रिस सोल को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में 2 विकेट चटका दिया था, अगर आप चाहो तो टीम में पिक कर सकते हो। इस सीरीज में 4 मैच में 6 विकेट चटका दिया। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो मार्क वाट के साथ आपको क्रिस सोल को देखने को मिल जाएगा। डेथ में क्रिस सोल के साथ आपको शरीफ को देखने को मिल जाएगा और मैकमुलन को भी देखने को मिल जाएगा। शरीफ अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है, खास करके स्कॉटलैंड की टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में शरीफ और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी तरीके से बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं वेस्ट इंडीज़ के possible playing 11 with recent form with head to head record with venue record. Johnson Charles के साथ आपको ब्रैंडन किंग को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। चार्ल्स बहुत ही हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, यहाँ पर 2 मैच में चल गया और यहाँ पर बुरी तरीके से फ्लॉप हो गया। जब चलता है तो आपको ये बहुत सारे रन मार के दे सकता है, नहीं तो आपको ये सिंगल डिजिट पर भी स्कोरिंग करते हुए आपको दे सकता है। उसके बाद आपको ब्रैंडन किंग को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। पहले 2-3 मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन पिछले मैच में 76 रन किया था। अगर आप चाहो तो टीम में पिक कर सकते हो, डिसेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको समरा ब्रुक्स को देखने को मिल जाएगा, इसको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। इसके जगह शायद मुझे लगता है इस मैच पे काइले मायर्स खेल सकता है। काइले मायर्स अगर खेलता है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, क्योंकि काइले मायर्स बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। उसके बाद आपको साई होप को देखने को मिल जाएगा। साई होप का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है, ऑलमोस्ट हर मैच में कंसिस्टेंसी स्कोरिंग किया, 30+ स्कोरिंग करता है और ये विकेट कीपिंग भी करने वाला है। विकेट कीपिंग से भी आपको कुछ कैचिंग और स्टंपिंग वगैरह से पॉइंट देने वाला है, इसलिए साई होप बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप इसको कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। निकलास पुरान का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है और आईपीएल में भी काफ़ी अच्छा टच में दिखा था।
इसलिए निकलास पुरान बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं और इस सीरीज में अभी तक 2 सेंचुरी मार दिया है ऑलरेडी। और ये कभी कभार बॉलिंग भी कर लेता है, हालांकि बॉलिंग का छोड़ दीजिए, बॉलिंग उतना ज़्यादा नहीं करता है, लेकिन बैटिंग से आपको ठीक ठाक पॉइंट दे सकता है। उसके बाद आपको जैसन होल्डर को देखने को मिल जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं आज भी। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। रोस्टन चेस ये भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। आप इसका भी रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर 3 विकेट, यहाँ पर 44 रन 1 विकेट, यहाँ पर फ्लॉप हो गया था, यहाँ पर 55 रन 1 विकेट, मतलब ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ करता है। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। उसके बाद आपको रोमारियो सेफर्ड को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, उतना कुछ खास नहीं है और शायद मुझे लगता है इस मैच में शायद इसको ड्रॉप कर दिया जाएगा। कीमो पॉल इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं ज़रूरत पड़ने में, मतलब आपको ये हिटिंग भी करके दे सकता है और डेथ में भी बॉलिंग करने आ सकते हैं। अच्छा खासा स्लोअर का इस्तेमाल करता है और इस पिच के ऊपर इफेक्टिव हो सकता है, इसलिए कीमो पॉल इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। उसके बाद आपको अखिल हुसैन को देखने को मिल जाएगा। ये ODI format में उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहता है as compare to T20 format, ये ज़्यादा इकोनॉमिकल बॉलिंग करता है। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, हालांकि आपको एक आधा विकेट छटका के दे सकता है, लेकिन अगर आप चाहते हो इसको इग्नोर भी कर सकते हो। अल्जारी जोसेफ बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, विकेट टेकिंग बॉलर है। 4 मैच में इस सीरीज में 8 विकेट चटका किया, ऑलमोस्ट हर मैच में, मतलब ऑलमोस्ट तो छोड़िए हर मैच में ही 2-2 करके विकेट चटकाया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो अल्जारी जोसेफ के साथ आपको होल्डर को देखने को मिल जाएगा। डेथ में होल्डर के साथ आपको अल्जारी जोसेफ और कीमो पॉल को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलता है तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। मायर्स अगर खेलता है तो मायर्स का ये रिकॉर्ड है, आप देख सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है अगर मायर्स खेलते हैं तो। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको निकलास पुरान को देखने को मिल जाएगा और साई होप को देखने को मिल जाएगा। इन दोनों को आप पिक कर लेना। निकलास पुरान बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं और साई होप भी कंसिस्टेंसी आपको 40 प्लस स्कोरिंग करते हुए दे सकते हैं और कीपिंग भी करने वाला है, कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है। बैटिंग सेक्शन से ब्रिंगटन को अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो, ये भी डिसेंट पॉइंट आपको दे सकते हैं, मतलब ये भी कंसिस्टेंसी स्कोरिंग करता है, इसलिए ब्रिंगटन इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ब्रैंडन किंग इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। अगर आप चाहो तो चार्ल्स को पिक कर सकते हो, लेकिन चार्ल्स के बारे में मतलब बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल प्लेयर है, कभी कभार हिटिंग करता है और कभी कभार ये मतलब सिंगल डिजिट पर भी आपको स्कोरिंग करते हुए दे सकता है, इसलिए चार्ल्स को पिक करना बहुत ही रिक्सी हो जाएगा। अगर आप चाहते हो इसको पिक कर सकते हो, मैं आपको मना नहीं करूंगा। आप इसको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना और सामरा ब्रुक्स को आप ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। ऑलराउंडर सेक्शन से जेसन होल्डर बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, मैकुलन मस्ट पिक होने वाले हैं। अगर आप चाहते तो माइकल लिक्स को पिक कर सकते हो, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। पिछले मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच पे लिक्स अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया, चाहे वो बैटिंग हो या बॉलिंग। लिक्स आज भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, लेकिन आप हर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर को तो नहीं पिक कर सकते हो, मतलब किसी को तो आपको ड्रॉप करना ही होगा। ग्रैब्स इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, रोस्टन चेस बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। काइले मायर्स अगर खेलते हैं तो आंख बंद करके आप इसको पिक कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से मार्क वाट बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। अल्जारी जोसेफ को आप पिक कर सकते हो, ये ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा खासा विकेट चटकाता है।
और अगर आप चाहो तो जॉनसन चार्ल्स को पिक कर सकते हो, नहीं तो आप कीमो पॉल को पिक कर सकते हो। अगर स्कॉटलैंड की टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप शरीफ को भी पिक कर सकते हो। फिलहाल मैं कीमो पॉल के साथ ही जाने वाला हूँ। अगर आप चाहो तो अकील हुसैन भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। मैं आपको पहले ही बोल दिया अकील हुसैन के बारे में, लेकिन ये थोड़ा उतना ज़्यादा विकेट टेकिंग नेचर की बॉलर नहीं है ओडीआई फॉर्मेट में, इसलिए मैं कीमो पॉल के साथ ही जाने वाला हूँ क्योंकि ये डेथ में भी बॉलिंग करने आ सकते हैं। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप साई होप को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। बहुत ही मतलब सेफ पिक होने वाला है क्योंकि साई होप मतलब कंसिस्टेंसी आपको 40 प्लस स्कोरिंग करते हुए दे सकते हैं और बहुत ही जिम्मेदारी के साथ खेलता है। मतलब जितना भी स्कोरिंग किया अभी तक वो भी मतलब रेपुटेटेड वाली है, जिम्मेदारी के साथ खेला है और विकेट कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है। निकलास पुरान को आप कर सकते हो, खास करके वेस्ट इंडीज़ की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप निकलास पुरान को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो क्योंकि निकलास पुरान भी बहुत ही हिट और मिस टाइप का प्लेयर है। अगर चलता है तो आपको लंबा स्कोर मार के दे सकता है। आपको रोस्टन चेस को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, आप मैक मुलान को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और आप जैसन होल्डर को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। Video अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।